नमस्कार किसान भाईयो, कैसे हो आप सब? कर सकते हैं और जो सर कर रहा है इसको बहुत बड़े पेमाने पर उनसे भी आपको मिलाएंगे और पूरी जानकारी लेनी की कोशिस करेंगे कि हम रूती करने के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है तो किसान भाईयो वीडियो को करेंगे स्टार्ट अगर मेरे चैनल पर पहली वार आए तो इसको सब्सक्राइब जरू कर लें और दूसरे जो किसान भाईयों उनकता को पहुंचाएं तो मिलाते हैं उनकिसान सर से तो सर आपका स्वागत है नमस्कार नमस्कार कैसे हैं सर बड़ी अच्छा तो सर आप सबसे पहले यह बताईए जैसे कि हम बागवानी बहुत सारी फिल्ड में देखते हैं अलग-अलग प्रकार की खेती कर रहे हैं लोग आपको अमरूद की खेती में क्यों आए सबसे पहले इसका फुड़ा सा बता नहीं है अच्छा इसलिए फिर अमरूद को मैंने थोड़ा सा बढ़ावा दिया और जादे इस तर पर अच्छा तो अमरूद की खेती में यह होगी तो कैसे आए सबसे पहले अच्छा किसान भाई काफी बार पूछते हैं कि अमरूद की खेती में जो हैं सबसे पहले की कौ अबादी सफेदा था तो ललित थी श्वेता थी यह सब बुरानी वराइटी चला गरती थी लेकिन वह मैचेवर होने में थोड़ा जादा वक्त लेती हैं एक तो ग्राफ्टेड पौदे होते हैं तो ग्राफ्टेड पौदे चलने में पांस साल लेते हैं और अब जो यह न यह बात हो गई कि आप सबसे जादे जो कुछन पूछा जाता है कि वही इसको लगाने का सही समय क्या है कि लगाने का सबसे सही समय यही चल रहा है जुलाई अगस सबसे अच्छा सही समय है इसके लिए लगाने के लिए लगा तो आप पूरे साल सकते हैं थंड ना हो थंड स makan आप तो आप देखो तो घंड होती महां तो नहीं कर सकते हैं इससे प हाड़िसेत्र में नहीं कर सकते हैं आप राजिस्तान में भी होता है और अपने उत्तर परदेश में भी हो तो एक तो गरम जलवा Mozart s मिट्टि किसी प्रकार की हो अमरूद पर कोई ज्यादा फरक पड़ता रहा देखो लागत का तो अगर में बताऊ तो इसे कई अलग अलग दूरियों पर लगाया सकते हैं जैसे नई दूरिया चल रही है जिसे high density, ultra high density इन दूरियों पे लगता है, आप मेरे हाँ भी देखो तो काफी अलग-अलग दूरियों पे लगा हुआ है, तो अभी जैसे 6 भाई 6 पे भी लग रहा है, 10 भाई 8 पे, 10 भाई 6 पे, 8 भाई 6 पे, तो अलग-अलग दूरियों पे लग रहा है, सब high density plantation है, तो आद कर सकता है, तो यह जो आपने plantation किया है, जो हम देख रहे हैं समय, यह कितनी दूरी पे लगा हुआ है, यह दस भाई 8 पे लगा हुआ है, जिस प्लॉट पे भी हम यहां पे खड़े हुआ है, तो इसमें थोड़ा तेजी से काम हो जाता है, कि जैसे हम इस प्रे वगरा करते है तो उस समय ट्रेक्टर बीच में गुसा के काम हो जाता है, चोटी दूरी पे ट्रेक्टर अंदर नहीं गुसता, तो बहार से इस प्रे गरने पड़े हैं, अब जैसे ही एक बात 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 बाते हैं, जब लगाते समय कोई जरूरी नहीं है, कि हमें इसमें कोई स्पेशल से नाप्तोल करने के बाद में, लगाने के बाद में उसमें एक फंगी साइट और एक इंसेक्टिसाइट कीट नाशा की ड्रेंचिंग कर दें, खाली इसके अलावा किसी और चीज के आवशकता नहीं पड़े, लगाते समय कुछ फर्टिलाइजर बगारा भी कुछ लगाने देगा और मेरा मानना सिर्फ इतना है कि धर्टी कोई हमारी बंजर तो है, माँ है हमारी और पौधा अगर हम लगाएंगे तो खाने के लिए, पौधे के खाने के लिए तो बच्चे के लिए तो सब कुछ महां पर मिलेगा, जैसे कंपोस्ट खाथ बगेरा है, मैं तो नहीं सही करता हूं सारा काम और अगर कोई ड्रेप अरेंच कर सके तो वो जादा बहतर है जो कि काफी सारे काम जो है उसमें आसानी से निवट सकते हैं तो सर एक बात और बताईए आप बात करते हैं इसकी कटिंग की खास करके जो सबसे में पॉइंट है क्योंकि कई वार हम देखते हैं कि कई किसान वाई उनों पॉद लगा दिये सालों बीट गए दो साल हो गए फाली नहीं आ रहा है और यहां पर हम आपकी यहां पर राएंफिल्ड पर तो देख रहा है कितना अच्छा रूटिंग है और काफी फल आया हुआ हुआ है तो इसमें कटिंग करते हैं कौन-क कटव लगा हुआ हैं हमारे यहां पर अच्छा एक कमरे अडर यहां वहा वह जतनी हैंगे हम आपस में थोड़ी यहां से उगी होगी उतना वहां पर खड़ी टहनिया फास से नहीं काटते थोड़ी दूर की टहनिया होते वो काटते यह फल जासे अब लगा हुआ है इसकी सब आयाइटियों में करते हैं यह तरही ताइवान जितनी हमारी पुराणी ट्रेडिशनल वेराइटी है तो देगी कितनी अच्छी फूटिंग है या पर सभी हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है पूरा पौधा और काफी तो सार यह बताईए इस एक पौदे से आप कितने किलो तक मतलब एक पौदे से अमरोग अगर मैं सही बात करूं तो यह दूसरी फसल है बड़ी फसल यह देगा अब भी अगर आप देखोगे तो मैं समझता हूं 12-15 किलो माल तो अब पौदे पर होगा किसी पौदे पर 20 किलो भी है यह आपकी फसल जो है पौदे लगबक कितने साल होगे यह मेरे पौदे लगबक तीन साल के होगे यह जैसे पहला साल था फूरूटिंग फूरूटिंग ली नहीं थी हमसे बताया गया था कि तोड़ देना लेकिन अब समझ में आ रहा है कि कुछ तोड़ना नहीं होता है सब छोड़ा ही जाता है सबसे पहले जैसे कि आप कहां से लाते हैं पहले तो यह और दूसरी बात कि एक एकड़में कितनी लागत आ जाती क कोई पर्टिकुलर एक आंसर नहीं हो सकता कोई बेचने वाला 25 रुपे में बेच रहा है तो एक तो हमें अच्छी नर्सरी का चुनाब करना चाहिए तो पौधे असल में उत्तर प्रदेश में बनते भी नहीं सब पौधे आंधरा बनते हैं टिशू कल्चर के पौधे होते लेकिन पौधे लाते समय कुछ चीजों का बहुत ध्यान रखना चाहिए नर्सरी वाले जो कीमत लेते हैं उसी चीज की लेते हैं अम्रूद में एक मुख्यत रोग लगता है जड़ में जिसे नीमा टोड बोलते हैं तो जो नर्सरी अच्छी नहीं होती पौधा बनाते समय में प्रिकॉशन नहीं लेती हैं तो वह नीमा टोड अगर जड़ों में लगा हुआ हुआ तो वहां दस-वीस रुपे के पीछे किसान पूरा प्लॉट बिठा देगा सारी लागत फितम हो जाएगी तो अभी जो पौदे माते हैं तो वह कोको पीट वाले होते हैं जैसे मैं नहीं मटोड लग जाता है तो अपनी खुराग महां से निकालता है तो हमें पौदे लेने चाहिए जो कोको पीट में आ रहे हूं अच्छा वह बढ़िया है मुख्यते हमें वह देखने चाहिए चुनाब करना चाहिए तो यही में चीज है इसमें देखने के लिए तो इसक बरसात का समय तो फूर फ्रूट फ्लाय लगती है तो हमें आप देख रहे होगे जगे जगे देखना की ट्रैप लगे हुए तो एक बार सर ट्रैप लगा हुआ है और उसको हम एक बार किसान वहीं को दिखा देते हैं कि उसका क्या यूज तोड़ा यह जूम गर्दे सा दि बड़ी होती है एक ऩो इस और वाली इस्तिती होती है तो इस इस्तिति पर हम ट्रेप को इंस्टॉल कर सुट है तो लगब्ला थीन महीने हो घते हैँ हमें नहीं लगा हृए और हमें इसमें फॉयलर स्प्रे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए अच्छा तो यह पॉंटिटी बताती है हाँ जी हाँ ऐसा नहीं होता कि इसे लगाने के बाद में हमारा फ्रूट जो है वह काना होने से रूख जाएगा उसके लिए खाली हाँ वह हमें इस पर तरीके से ही पर तो इसके आप काफ़ी लंबे समय से अमरूथ की खेती कर रहे हैं और क्या क्या कोई जो खास बात अनुसार रहे गई हो या वी जो साब्धानी बरत्नी होती है अमरूथ की खेती में उसको बारे में थोड़ा सबताई है देखो में चीज तो खाली कटाई-छटाई का है अच्छा हमें किस मौसम में फसल लेनी है दाइवान पिंक में कटिंग से चलता है जब हम इसकी कटिंग कर देता है तो लगबख पांच महीने से प्रोड़क्शन चालू कर देता है अब यह मेरी कटिंग लगबख मार्च की लग हुए और आज हम अगस्त में खड़े हुए पूरा हर्वेस्टिंग के लिए हम चाहे तो इसे पंद्रा दिन में तोड़ लें तो इस समय प्रोडेक्शन के लिए तयार तो आप कितनी एकर लगबग कर रहे हैं मेरे पास लगबग यहां पे 25 एकर जगह है जिसमें से मैं हर साली लगाता रहता हूं थोड़ा-थोड़ा क्योंकि इसकी लाइफ भी जो है वह लगबग 10-12 साल होती है तो उसी हिसाब से प्लैनिंग भी करनी ज़रूरी है कि कलको उखाड़ना भी उखाड़ना इसलिए नहीं करना पड़ते है एक तो कितना मुनाफ़ा ले सकता है एक इकर मुनाफ़ा देखो के ऊपर भी बात है इसमें और मुनाफ़ा कोई था भी नहीं है और गनने से हम बहतर प्रदर्शन इसमें कर सकते हैं लगबग अगर हम बात करें तो एकड में बड़ी आसानी से देर से दो लाख रूपए निकाला जा सकता है खर्चे काट के अच्छा तो यह साल में आप कितनी फसल ले लेते हो साल में अब फसल ऐसा कुछ इसमें निश्चित है कितनी फसले ले अब जैसे प्रोड्यक्शन पर आगया तो अभी आप देख सकते ओं हाँ यह बढ़ा रही है हाँ जी हाँ तो इस पर खेर का मैं देखो यह साइस भी बना हुआ है तो एक में क्रॉप हो जाती है और बाकी जो दूसरी क्रॉप होगी वह एक सब क्रॉप हो जाएगी इसमें तो आपका खर्चा चलता रहे तो मान सकते हैं यह अगर हम बरसात की इस पर दिखने देख रहे हैं या और भी जो पहले से कर रहा है लेकिन अच्छा मुनाफ़ा नहीं ले पा रहे है या फिर दिक्कते हैं तो उन्हें लास्ट में आप क्या संदेश देना चाहेंगे तो अच्छी वेराइटी का चुनाव करें एक तो जी और काम करने से पहले किसी भी पुराने आदमी से सलाह लेने से जिचके बात करके मेरे पास भी आना चाहें तो आके फील्ड विजिट कर सकते हैं मेरी कोई नर्सरी नहीं है कोई ऐसा कमर्शल काम नहीं है लेकिन अगर कोई करना चाहता है तो मैं मदद कर रहें तो सर आप एक जगा अपना पूर प्लॉट है यह पूरा तो मेरा नाम निर्दोष कुमार है और मुझे मोनी चौधरी के नाम से भी जानते हैं बिलारीगा में रहने वाला हूं और मेरा जो फार्म है कुछ खेती गाउं में है और बाकी राजा का सहिसपूर जहां आप भी खड़े हुए यह प्लॉट राजा गूम सकते हैं तो किसानवायों देखिए आपने अटर सुलिया और पूरी जानकारी कोसिस दिये देने की उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि कोई कमेंट आपका छूड़ आया जानकार नहीं मिल पाई है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं आप और कोसि सब्सक्राइब जरू कर लेना और जो अम्रूत की खेती कर रहे हैं किसान भाई तो यह करना चाहते हैं उन तक सही है जरू करें इस चैनल को